In this video we will discuss word term illegal and unlawful. अब illegal और unlawful के जो दो वर्ड्स हैं, जब इनके बारे में ये आते हैं तो हमारी माइंड में आता है कि ये दोनों सेम वर्ड हैं, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन कॉमन पर्सन जो है, कॉमन मैन जो है, जब हम ये दो वर्ड्स आ रहे होते हैं तो हमें लगता है कि ये सेम वर्ड्स हैं, इनके इनमें कोई डिफरेंस नहीं है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि इनमें डिफरेंस क्या है और इन वर्ड्स के रियल Meaning क्या हैं और कैसे ये यूज़ होते हैं। अब जहाँ पे हम पहले देख लेते हैं Illegal वर्ड को। Illegal क्या है? कोई भी एक्ट उस वक्त Illegal डिक्लेयर होगा, उस वक्त Illegal कंसीडर्ड होगा कि जब वो एक्ट, कोई भी एक्ट Illegal जो एक्ट है that is forbidden by a law that has been passed, कि उसके बारे में एक law है, स्टैचूट है, गवर्नमेंट ने पास की है और उसमें वो डिक्लेयर किया गया है कि ये एक्ट जो है ये फॉरबिडन है, ये एक्ट आपने नहीं करना। अगर आप ये एक्ट करोगे तो that would be considered as, that would be deemed as illegal act. Next हमारे पास आ जाता है कि UNLAWFUL. अब UNLAWFUL क्या है कि ये एक ऐसा एक्ट होता है जिसके बारे में कोई स्पेसिफिक law नहीं होता, कोई भी authorised law नहीं होता, लेकिन कोई जैसे स्पेसिफिक जो गवर्नमेंट ने पास किया होता है स्पेसिफिक स्टैचूट, वो नहीं होती कि ये एक्ट आप करेंगे तो उसके ये ये पनिशमेंट है, कॉन्सिक्वेंसेस हैं, वो नहीं बताए होते। लेकिन वो जो एक्ट है वो इटसेल्फ UNLAWFUL है because that would be against the moral of society. तो मॉरल वैल्यू सोसाइटी की या पब्लिक के पीस में कोई इन्फ्रिंजमेंट पैदा कर सकता है, तो इसलिए वो एक्ट UNLAWFUL है। अब आगे हम देख लेते हैं इसकी डेफिनेशन Illegal की और UNLAWFUL एक्ट की एग्जांपल के साथ। अब Illegal एक्ट में वो कहता है कि ये एक ऐसा एक्ट है जो law और स्टैचूट ने डिक्लेयर कर दिया है, गवर्नमेंट ने पास कर दिया, डिफाइन कर दिया कि अगर ये एक्ट किया जाएगा तो इसके ये ये कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने पड़ेंगे, ये law है, आप इसको ब्रेक नहीं कर सकते, आप ये एक्ट नहीं कर सकते, ये काम नहीं कर सकते। तो अब इसकी सिंपल सी एग्जांपल हम ये ले लेते हैं कि कंट्री है, उसमें मना कर दिया गया है कि कोई किसी किस्म की वेपन की पोजेशन कोई भी पर्सन बगैर गवर्नमेंट की परमिशन के, बगैर लाइसेंस के नहीं रख सकता। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि अगर कोई पर्सन वो वेपन की पोजेशन रखता है, कोई गन रखता है अपने पास, लेकिन गवर्नमेंट से परमिशन नहीं लेता, लाइसेंस नहीं होता उसके पास, तो फिर क्या है कि कंसीडर किया जाएगा कि उसके पास उस गन की Illegal पोजेशन है, उस वेपन की Illegal पोजेशन है। तो ये जो पोजेशन है गन की या वेपन की, तो ये कंसीडर किया जाएगा Illegal और इसकी पनिशमेंट ऑलरेडी डिस्क्राइब की गई है law में, तो वो उसको अकॉर्डिंग टू that law उसको उसकी पनिशमेंट दी जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है डेफिनेशन UNLAWFUL की।
अब UNLAWFUL का वर्ड क्या है कि इसके लिए कोई स्पेसिफिक law नहीं होता। कोई अगर एक एक्ट है, स्पेसिफिक एक्ट है, वो कमिट किया जा रहा है या वो कोई पर्सन वो एक्ट कर रहा है, तो उसके बारे में कोई स्पेसिफिक स्टैचूट नहीं है, कोई law नहीं पास हुआ, तो इसलिए वो ये नहीं कहा जा सकता कि अगर ये एक्ट करेगा तो इसको ये ये कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। लेकिन वो एक्ट जो है वो कंसीडर किया जाता है कि ये UNLAWFUL है बिकॉज़ उस एक्ट से ख़दशात पैदा हो जाते हैं कि आप आगे मज़ीद पर्सनस के, आप पब्लिक के कई लॉज जो हैं उससे इन्फ्रिंज हो सकते हैं, पब्लिक को कोई नुकसान पहुंच सकता है और उससे फिर और लॉज जो हैं वो मोशन में आ जाते हैं। अब इसमें हम सिंपल सी एग्जांपल ले लेते हैं कि अगर एक पर्सन है, उसने अपने घर के बाहर ग्लास जो है वो ब्रेक करके तो वो साइड वॉक पे उसने फैला दिया। अब इसके लिए कोई स्पेसिफिक law नहीं है कि आप अपने बाहर जो है घर के बाहर आप ग्लास जो है वो तोड़ के नहीं फैला सकते, लेकिन इसमें ख़दशा है कि कोई भी पब्लिक, कोई भी पर्सन जो है वो इससे इंजर हो सकता है। जब इंजरी काज होगी या कोई नुकसान पहुंचेगा किसी प्रॉपर्टी को या पर्सन को, तो फिर जो दूसरे लॉज हैं वो मोशन में आ जाएंगे। तो ये डिफरेंस है UNLAWFUL एक्ट में और ILLEGAL एक्ट में। So, uh, this is end of my video. Please subscribe my channel. Thank you so much. Allah Hafiz.